हेलो बच्चों, मैं पूनम राठौड़, Rajasthan सरकार और वेदांता के सी एस आर इनिशिएटिव ई कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ, जिसके टेक्निकल पार्टनर है मिशन ज्ञान। तो बच्चों, चैप्टर पढ़ रहे थे हम टेन पार्ट वन में हमने जाना था कि जो पोइट है, ठीक है, वो किससे मिलने आए थे? अर्नेस्ट से मिलने आए थे। तो अर्नेस्ट ने कहा था कि मुझे लगा था कि आपकी जितनी भी कविताएँ, जितने भी पोएम्स हैं, उनको पढ़ के मुझे ऐसा लगा कि जो ओल्ड प्रोफेसी, जो मैं पुरानी भविष्यवाणी सुनता आया हूँ, वो काश अब आपके रूप में वो पूरी हो जाएगी। तो आज बच्चों उसी स्टोरी को कंटिन्यू करने वाले हैं। चलिए, and why not ask Ernest. अब पोइट ने उसको कहा था कि आ, मैं इसके काबिल नहीं हूँ, यानी मेरा और विशाल प्रस्तर चेहरे में क्या हो समरूपता हो, मैं इसके काबिल नहीं हूँ, मैं इतना योग्य नहीं हूँ। तो अर्नेस्ट ने कहा why not, क्यों नहीं। He pointed to the book, उसने बुक की तरफ इशारा किया। Are not those thoughts worthy, क्या ये जो विचार हैं, क्या ये जो थॉट्स हैं वो इस लायक नहीं है, इसके योग्य नहीं है। You can hear in them the distant voice of a heavenly song, कि आप इनमें ईश्वरीय, ईश्वरीय गीत आप इनमें सुन सकते हैं। But my life dear Ernest has not corresponded with my thoughts, लेकिन मेरा जीवन प्यारे अर्नेस्ट, किसने कहा? कवि ने कहा, पोइट ने कहा कि मेरा जीवन जो है मेरी थॉट्स के साथ मेल नहीं खाता है। I have had grand dreams, ठीक है, क्या बता रहे हैं आगे, I have had grand dreams, यानी मेरे बहुत बड़े बड़े सपने हैं, but they have been only dreams, लेकिन वो सिर्फ सपने ही रह गए हैं। Sometimes I lack faith in my own thoughts, कई बार मुझे अपने ही विचारों में विश्वास की कमी नजर आती है। Why then pure seeker of the good and true, तो तुम क्यों अच्छाई, ठीक है, और सच्चाई की जो खोज कर रहे हो, should you hope to find me in the face of the mountain, तो उस माउंटेन के चेहरे में, ठीक है, और मेरे चेहरे में एक सादृश्यता, एक समानता की आशा कैसे कर सकते हैं। The poet spoke sadly and his eyes were wet with tears. Poet जो है बच्चों, कवि जो है वो उदासी भरी स्वरों में बोलता है, ठीक है, बहुत उदास होके बोला वो, और उसकी आँखों में क्या थे, टीयर्स थे, बहुत आँसू थे उसकी आँखों में। So too were those of Ernest, और वैसे ही अर्नेस्ट की आँखें भी नम हो गई थी, अर्नेस्ट की आँखों में भी आँसू आ गए थे। At the hour of sunset, अब शाम के टाइम क्या हुआ बच्चों, as had long been his custom, जैसा कि उसकी परंपरा थी अर्नेस्ट की, Ernest was to speak to a group of neighbours in the open air. Ernest को किससे बात करनी होती है? अर्नेस्ट को बात करनी होती है अपने पड़ोसियों से ओपन एयर, यानी खुली हवा में वो बात किया करता था, जैसे उसके उसका कस्टम था, जैसा कि उसकी आदत थी बच्चों, ठीक है। Together he and the poet went to the meeting place. आज कौन कौन गया?
अर्नेस्ट और पोइट दोनों वहाँ पर गए, ठीक है, मीटिंग प्लेस जहाँ पे वो अपने पड़ोसियों से बात किया करता था। कौन? अर्नेस्ट। आर्म इन आर्म, हाथ में हाथ डाले हुए। From there could be seen the great stone face. उस जगह से बच्चों वो जो विशाल प्रस्तर चेहरा था वो आसानी से देखा जा सकता था। Ernest threw a look of familiar kindness around upon his audience. Ernest ने क्या किया? अर्नेस्ट ने अपनी ऑडियंस की तरफ बहुत ही प्यार से नज़र डाली, नज़र घुमाई। ही बिगेन टू स्पीक, और उसने बोलना शुरू किया, to the people what was in his heart and mind. ठीक है, उसने लोगों से बात करना शुरू किया, उसके मन में उसके मस्तिष्क में जो भी था उसने बात करना शुरू किया। His words had power, उसके शब्दों में क्या थी बच्चों? ताकत थी, पावर था। Because they agreed with his thoughts, क्योंकि उसके शब्द जो थे उसके थॉट के साथ मैच करते थे, सहमत थे। And his thoughts had reality and depth, और उसके जो विचार थे बच्चों सही मायने में सही थे, रियल थे, और डेप्थ उनमें बहुत ज़्यादा गहराई हुआ करती थी। Because they harmonize with the life which he had always lived, क्योंकि इसके विचार जो थे बच्चों, उसके जो शब्द थे उसके विचारों के साथ मेल खाते थे और उसके जीवन के साथ, जैसा जीवन वो व्यतीत किया करता था उस जीवन के साथ क्या थे, सामंजस्य था। It was not mere breath that the preacher uttered. अब ब्रीथ मीन्स बच्चों सांस होता है, लेकिन यहाँ पे शब्दों का दिया हुआ है कि ये केवल उसके शब्द नहीं थे जो एक प्रीचर बताता है, यानी धर्मोपदेशक बताता है जो उसने कहे, धर्म के उपदेश देने वाले को कहा जाता है प्रीचर। ठीक है बच्चों, तो सिर्फ उसके शब्द ही नहीं थे ये जो उसने कहे थे, they were the words of life. क्या थे? जीवन के बारे में शब्द थे वो बच्चों। वापस देखते हैं कि it was not mere breath that the preacher uttered, कि सिर्फ वो शब्द नहीं थे, ये उसके थे लाइफ के बारे में, जीवन के बारे में थे। A life of good deeds, कैसा जीवन? अच्छे कर्मों का जीवन। एंड सेल्फलेस लव, और निस्वार्थ प्रेम वॉज मेल्टेड इनटू देम। ठीक है, उसमें क्या थे, यानी अच्छे कर्म और निस्वार्थ प्रेम जो था वो उनमें घुला हुआ था बच्चों, उसके शब्दों में। ठीक है, the poet as he listen, poet ने जैसे ही सुना, felt that the life and character of Ernest were a nobler strain of poetry than he had ever written. जब उसने उसको सुना, जब उसने किसको सुना, अर्नेस्ट को सुना बच्चों, तो अर्नेस्ट को सुन के ऐसे लगा कि आज तक की जितनी भी उसने पोइट्री की, जितना भी कुछ लिखा, उसने ऐसा नहीं जाना और अर्नेस्ट जैसा व्यक्ति उससे वो नहीं मिला था। यानी उसके लाइफ और कैरेक्टर के बारे में जब उसने उससे जाना, तो जब उसने उसको सुना, किसने, पोइट ने जब अर्नेस्ट के बारे में सुना बच्चों, अर्नेस्ट को सुना, जब अर्नेस्ट अपनी ऑडियंस से बात कर रहा था तो उसको क्या लगा, उसको महसूस हुआ कि द लाइफ एंड कैरेक्टर के जो जीवन है, ठीक है, अर्नेस्ट का, were a nobler strain of poetry than he had ever written, कि उसने अपनी पोइट्री में ऐसा कभी भी किसी के बारे में नहीं लिखा था, वो इतना अच्छा था। कौन? अर्नेस्ट बच्चों।
His eyes filled with tears, उसकी आँखों में फिर से आँसू आ गए थे बच्चों, ठीक है। And he said to himself, वो अपने आप से बोला, that never was there so worthy a sage as that mild sweet thoughtful face with the glory of white hair diffused about it. अब बच्चों वो क्या करता है, वो अपने आप से उसने कहा कि ऐसा संत, यानी ऐसा मैंने संत नहीं देखा, इतना मृदुल, ठीक है, इतना मीठा और इतना ही उसका विचारशील चेहरा जो था बच्चों, और जो थे उसके वाइट हेयर जो थे उस पर बहुत ज़्यादा क्या कर रहे थे, उसकी ग्लोरी जो है, ठीक है, उसके गौरव को चमका रहे थे, ठीक है। उसने ऐसा कभी भी नहीं देखा था, ठीक है, जब वो अर्नेस्ट से मिला था। At a distance but clearly to be seen, बच्चों थोड़ी दूरी पर, लेकिन दूरी पर होने के बावजूद भी मतलब क्लियरली टू बी सीन, आसानी से वो देखा जा सकता था। High up in the golden light of the setting sun, यानी ढलते हुए सूर्य के साथ, ठीक है, जो गोल्डन लाइट है सूरज की, ठीक है, appear the great stone face with the white mist around it, जो वाइट मिस्ट यानी सफ़ेद कोहरा जो चारों तरफ उस Great Stone Face के था, ठीक है, वो चमक रहा था। Like the white hairs around the brow of Ernest, same उसी तरीके से जो अर्नेस्ट के सफ़ेद बाल थे बच्चों, ठीक है, वो भी उसी तरीके से जगमगा रहे थे। कहने का मतलब उसी तरीके से वो चमक रहे थे गोल्डन लाइट में। एट that moment, उसी क्षण, Ernest's face took on an expression so grand that the poet was moved to throw his arms up and shout. अब उसी वक्त बच्चों उसका अर्नेस्ट का चेहरा देखकर कवि को क्या लगा, पोइट को ऐसे लगा कि उसके जो एक्सप्रेशन है उनको देखकर क्या लगा उसको, देखते हैं क्या लगा। Throw his arms up and shout, उसने अपने हाथ उठाए बच्चों और वो जोर से चिल्लाया, behold behold Ernest is himself the likeness of the great stone face. कि क्या है, अर्नेस्ट ही वो व्यक्ति है, ठीक है, अर्नेस्ट ही वो व्यक्ति है जिसका जो चेहरा है वो किससे मिलता है, Great Stone Face से मिलता है। Then all the people looked, फिर सब लोगों ने बच्चों देखा, and saw that what the poet said was true. उन्होंने ये चीज़ देखी बच्चों और ये चीज़ नोटिस की कि कवि ने जो भी कुछ कहा वो सही कहा था। The prophecy was fulfilled, जो भी भविष्यवाणी थी वो आज पूरी हो गई थी। But Ernest having finished what he had to say, लेकिन अर्नेस्ट को जो कुछ भी कहना था अर्नेस्ट ने कह दिया था। टुक the poets arm, उसने क्या किया, पोइट का हाथ पकड़ा, ठीक है, एंड वॉक स्लोली होमवर्ड, और अपने घर की तरफ लौट गया। स्टिल होपिंग, अभी भी इसी उम्मीद में, that some wiser and better man than himself would by and by appear bearing a resemblance to the great stone face. यानी उसने क्या किया, तो तुरंत किसका हाथ पकड़ा था, पोइट का हाथ पकड़ा, और अभी भी अर्नेस्ट इसी उम्मीद में था कि कोई उससे भी ज़्यादा बुद्धिमान व्यक्ति आएगा, ठीक है, जो क्या रखेगा, जो Great Stone Face है उसके चेहरे की रिजेम्बलेंस यानी सेम उसी का जैसा चेहरा उसका होगा। कौन सोच रहा है, अर्नेस्ट सोच रहा है। देखिए बच्चों फोटो में, ठीक है, ये अर्नेस्ट है, ये Great Stone Face है, ठीक है। तो ये जो वाइट मिस्ट इसमें बताए गए थे, सफ़ेद कोहरा जो चमक रहा था सनसेटिंग, ठीक है, यानी जब सूरज ढल रहा था तो उसकी गोल्डन लाइट में चमक रहा था, तो पोइट को ऐसा लगा था कि इसके जो बियर्ड, इसकी दाढ़ी, इसके सफ़ेद बाल है, वो सेम उसी तरीके से चमक रहे थे, ठीक है बच्चों। फिर उसने कहा कि अर्नेस्ट क्या है, अर्नेस्ट खुद ही वाइट स्टोन फेस जैसा उसका चेहरा है, ठीक है। लेकिन अर्नेस्ट नहीं मानता इस बात को। अर्नेस्ट अभी भी इसी उम्मीद में था कि उससे भी बुद्धिमानी कोई व्यक्ति आएगा जिसका चेहरा किससे मिलता जुलता होगा, जिसका चेहरा मिलता जुलता होगा the Great Stone Face से। I hope बच्चों आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसी चैप्टर के क्वेश्चन एंड आंसर्स के साथ। तब तक के लिए आपको सारे वर्ड मीनिंग्स कर लेने हैं, क्लियर, और पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.